नमस्कार, वनइंडिया हिंदी में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ विवेक। DRDO ने आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत महज 9 किलोग्राम वजन के Bullet Proof Jacket तैयार किए हैं। ये मीडियम साइज के बुलेट प्रूफ जैकेटों के मुकाबले करीब 1.4 किलोग्राम हल्के हैं। DRDO की ये कामयाबी कितनी बड़ी है इसका अंदाजा इसी से लगा सकते हैं कि Bulletproof Jacket के वजन में कुछ ग्राम की कमी भी बहुत बड़ी बात होती है, लेकिन इसके बनाए जैकेट 1400 ग्राम तक हल्के हैं। भारत बुलेट प्रूफ जैकेटों के लिए आयात पर निर्भर है, लिहाजा इससे देश न सिर्फ इसके मामले में आत्मनिर्भरता की तरफ बढ़ेगा बल्कि क्वालिटी भी बेहतरीन होगी। DRDO ने गुरुवार को ट्वीट कर इसके बारे में जानकारी दी। इस light weight bullet proof jacket को DRDO की Kanpur स्थित Defence Materials and Stores Research and Development Establishment lab में तैयार किया गया है। इस जैकेट का टर्मिनल बैलिस्टिक्स रिसर्च लैब में टेस्ट सफल रहा और ये BIS standard पर पूरी तरह से खरा उतरा है। DRDO ने अपने ट्वीट में बताया कि 9 किलोग्राम वजन के ये Bulletproof Jacket भारतीय सेना की क्वालिटी संबंधी जरूरतों को पूरा करेंगे। DRDO ने अपने ट्वीट में यह भी बताया कि क्यों ये देसी Bulletproof Jacket इतना महत्वपूर्ण है। दरअसल किसी Bulletproof Jacket का थोड़ा सा भी वजन कम होना बहुत बड़ी बात होती है। हल्के वजन के जैकेटों की मांग सबसे ज्यादा होती है। कम वजनी Bulletproof Jacket से सैनिकों की क्षमता भी बढ़ती है। जैकेट का वजन जितना ज्यादा होगा, सैनिकों के लिए उसे पहनकर काम करना उतना ही चुनौती वाला होगा। सैनिक जिन हथियारों से लैस होते हैं उनका वजन और साथ में पहने Bulletproof Jacket का वजन बहुत ज्यादा हो जाता है। ऐसे में अगर जैकेट कम वजन के होंगे तो ये सैनिकों के लिए सुविधाजनक होगा। जैकेट कितने कम वजन के होते हैं उन्हें उतनी ही हाई क्वालिटी का माना जाता है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार।